Hello friends, welcome to mechanical tech Hindi. Friends, petrol and diesel filling tips and technique series का ये पार्ट 38 है। कंप्लीट सीरीज का लिंक मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। अब फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो का टॉपिक ये है कि Indian Oil, Hindustan Petroleum, Bharat Petroleum, Reliance और बाकी जितनी भी कंपनीज के petrol इंडिया में मिलते हैं, इनमें से सबसे बेहतर क्वालिटी का petrol किस कंपनी का होता है और किस कंपनी के petrol से हमें सबसे बेहतर अपनी गाड़ियों से माइलेज मिल पाता है, इसी के बारे में आपको आगे इस वीडियो में बताऊंगा, जिससे आपका पैसा ही बचेगा, petrol भी बचेगा और माइलेज भी बढ़ जाएगा। तो आगे इस वीडियो को पूरा देखें, साथ ही आप अपनी गाड़ी में किस कंपनी के petrol को डालना प्रीफर करते हैं ये आप इस वीडियो में कमेंट जरूर से करें और इसी तरह के और वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर ले। अब फिर देखो, मैं आपको रियलिटी बताता हूं जो कि मैंने भी फील किया है। मैं जहां पे रहता हूं उसके आसपास बहुत सारे अलग अलग कंपनीज के Petrol Pump है। Indian Oil, Hindustan Petroleum, Bharat Petroleum, इनके बहुत सारे Petrol Pump है, रिलायंस का भी Petrol Pump है। और मैंने ये गौर किया कि मेरे बहुत सारे फ्रेंड और रिलेटिव ऐसे हैं जिनका एक पर्टिकुलर कंपनी का Petrol Pump ज़्यादा उन्हें पसंद होता है। मान लीजिए किसी को Indian Oil पसंद है तो किसी को हिंदुस्तान, भारत या किसी को फिर रिलायंस पसंद है। और मैंने ये भी देखा कि जिस भी कंपनी का Petrol Pump जिसे पसंद होता है उसके भी सारे Petrol Pump उन्हें पसंद नहीं होता है। जैसे कि मैं एग्जांपल के लिए बताता हूं कि मान लीजिए कोई बंदा जिसे Indian Oil का petrol डालना ज़्यादा प्रीफर है, तो इसमें बहुत से लोग ऐसे होते हैं जो कि मैंने गौर किया है, फील किया है कि बहुत से लोग क्या करते हैं कि Indian Oil का भी एक पर्टिकुलर Petrol Pump को चुन लेते हैं, आसपास में जो Petrol Pump है उसमें नहीं डलाएंगे। और बहुत से लोग सोचते हैं कि नहीं, इसमें नहीं डलाना है, इससे एक किलोमीटर दूर जाके फिर से जो Indian Oil का Petrol Pump है वहां से डलाना है, क्योंकि वहां पे petrol ज्यादा बेहतर होता है। और ये रियलिटी है, फैक्ट है, ऑल ओवर इंडिया आपको इस तरह के बहुत सारे लोग मिल जाते हैं। और इस चक्कर में बहुत से लोग क्या करते हैं कि अपनी गाड़ी को 2 किलोमीटर, 4, 5 किलोमीटर तक एक्स्ट्रा चला देते हैं। बीच में कई कंपनीज के Petrol Pump पार हो जाते हैं, लेकिन वो फिर एक जो अपने मनपसंद वाला Petrol Pump है वहां पर जाकर petrol डलाते हैं कि हाँ, यहां से petrol मुझे अच्छा मिलेगा या diesel मुझे अच्छा मिलेगा और मुझे माइलेज वगैरह प्रॉब्लम नहीं देखने को मिलेगा, ये Petrol Pump बेहतर है। जबकि ये फैक्ट नहीं है। फैक्ट आपको पता होना चाहिए, जो जेन्युइन रीजन है वो आपको पता होना चाहिए, ताकि आपका पैसे की बर्बादी नहीं हो, petrol की बर्बादी नहीं हो। मैं आपको बताता हूं, देखो फ्रेंड्स, ऑल ओवर इंडिया अलग अलग कंपनीज के टोटल तिरासी हजार दो सौ आठ Petrol Pump है। इसमें से 8,421 Petrol Pump जो है वो प्राइवेट Petrol Pump है, जैसे कि रिलायंस वगैरह हो गया, और चौहत्तर हजार सात सौ सतासी Petrol Pump है ये पीएसयू Petrol Pump है, जैसे कि Indian Oil, Hindustan Petroleum और Bharat Petroleum हो गया। अब देखो, Petrol Pump आपको हर एक इंडिया के कोना कोना में आपको मिल जाएगा, इतने सारे Petrol Pump है। सवाल है कि यहाँ पे petrol या diesel आता कहाँ से, तो आपको जवाब मिलेगा कि जो ऑयल रिफाइनरी होती है वहां से petrol या diesel आता है। बिल्कुल फैक्ट है, ऑयल रिफाइनरी से ही petrol या diesel आता है। लेकिन Petrol Pump तो कोना कोना में है, लेकिन ऑल ओवर इंडिया में आपको बताना चाहूंगा कि सिर्फ और सिर्फ 23 ऑयल रिफाइनरीज है। इनमें से 18 जो है वो पीएसयू सरकारी ऑयल रिफाइनरीज है, Indian Oil, Hindustan Petroleum, Bharat Petroleum का ऑयल रिफाइनरी, और बाकी का जो तीन हो गया वो हो गया प्राइवेट और दो है ज्वाइंट वेंचर। यानी सिर्फ ऑल ओवर इंडिया तेईस जगह पे ही ऑयल रिफाइनरी है। और ऑयल रिफाइनरी वो जगह होता है जहां पे क्या होता है कि जो crude oil है, जो कच्चा तेल है, उसे रिफाइन करके petrol या diesel में बदला जाता है और वहीं से फिर all over India petrol pump में वो petrol या diesel जाते हैं। अब सिर्फ तेईस ऑयल रिफाइनरी और इतने सारे Petrol Pump, तो देखो होता क्या है, एज पर जो रूल है और जो नियम है और जो हम लोग फॉलो करते हैं उसके अकॉर्डिंग होता यह है कि ऑल ओवर इंडिया आपको बहुत जगह अपने डिस्ट्रिक्ट में भी अलग अलग कंपनीज के Indian Oil, Hindustan, भारत, इन सब के आपको ऑयल डिपो दिखाई देते हैं। आपने भी कभी ना कभी जरूर से देखा होगा ट्रेन से सफर करते हुए, और वैसे भी आपको दिख ही जाते हैं ये ऑयल डिपो। ये वो जगह होता है जहां पे ऑयल रिफाइनरी से petrol या diesel आके रिजर्व होके वहां पे रहता है और वहीं से Petrol Pump में सप्लाई होता है। लेकिन मैं आपको एक सिंपल सा एग्जांपल बताता हूं कि मेरे घर के बगल में भी एक रिलायंस का Petrol Pump है, मैं रांची में रहता हूं, और जो रिलायंस का ऑयल रिफाइनरी है वो है जामनगर में। अब जामनगर से petrol या diesel जो रिलायंस का रिफाइनरी इतना दूर रांची तक तो नहीं आएगा, ये बिल्कुल फैक्ट वाली बात है। और भी आपको कोना कोना में बहुत जगह पे, एकदम लद्दाख जहां तहां जहां आप जाओगे वहां पे आपको Petrol Pump मिलते हैं, तो वहां पे भी सीधा ऑयल रिफाइनरी से तो नहीं आएगा। तो फैक्ट ये है कि होता ये है कि जिस भी कंपनी का ऑयल रिफाइनरी नज़दीक हो, यानी कि मैं रांची में रहता हूँ, झारखंड में रहता हूँ, इसके आसपास जो भी नज़दीकी ऑयल रिफाइनरी होगा वहाँ से petrol और diesel ऑल ओवर डिस्ट्रिक्ट में, ऑल ओवर स्टेट में सप्लाई होता है। मान लीजिए एग्जांपल के लिए कि मेरे आसपास सबसे नज़दीकी अगर Indian Oil का petrol ऑयल रिफाइनरी है, तो होगा ये कि Indian Oil के ऑयल रिफाइनरी से बाकी जितनी भी कंपनीज है, Indian Oil, Hindustan Petroleum, Bharat Petroleum, Reliance, इन सब का जो ऑयल डिपो है वहां पे petrol चला जाता है, diesel चला जाता है, वहां पे रिजर्व होकर रखता है। ठीक है, ऑयल रिफाइनरी एक ही है, वहीं से आ रहा, सब जगह आ गया। अब ऑयल डिपो से क्या होगा कि जो टैंकर होते हैं वहां टैंकर में भर भर के फिर petrol और diesel जो है वो जो Petrol Pump है वहां पे चले जाते हैं। तो इस बात की पूरी पॉसिबिलिटी होती है कि अगर आप जहां पे रहते हैं उसके आसपास 50, मान लीजिए अलग अलग कंपनी के 50 Petrol Pump है, तो पूरी पॉसिबिलिटी है कि उन पचासों Petrol Pump में जो petrol या diesel है वो किसी एक कंपनी के ऑयल रिफाइनरी से आया है। ऐसा नहीं है कि हिंदुस्तान में आप डलाओगे तो हिंदुस्तान का ही petrol मिलेगा, Bharat Petroleum में डलाओगे तो भारत का मिलेगा, ये कोई जरूरी नहीं है। ऑल ओवर इंडिया ऐसा बिल्कुल नहीं होता है। किसी एक ऑयल रिफाइनरी का ही petrol या diesel सारे जगह पे हो सकता है, इस बात की पॉसिबिलिटी होती है। और उस वजह से ये जो आप क्वालिटी सोचते हो कि मेरा वाला जो Petrol Pump है जहां मैं प्रीफर करता हूं वहां पे बेहतर क्वालिटी होता है, आप अगल बगल वाले में नहीं है, ये बिल्कुल फैक्ट नहीं, इसमें बिल्कुल सच्चाई नहीं है। आप इस चक्कर में बिल्कुल नहीं पड़े। नज़दीकी आपको जो भी Petrol Pump मिलता बिल्कुल बेफिक्र होके, चाहे Indian Oil हो, चाहे हिंदुस्तान हो, चाहे भारत हो, वहां से डला सकते हो। सब जगह पे आपको मोस्टली आपको आज के टाइम पे जब सब कुछ ऑटोमेटिक हो चुका है तो बिल्कुल आपको एक ही ग्रेड का, एक ही क्वालिटी का जो petrol या diesel आपको मिलेगा। तो इस चक्कर में बिल्कुल फंसे नहीं।
फालतू का बहुत से लोग घूमते हैं तो वक्त की बर्बादी होती है, बहुत से लोग घूमते हैं तो petrol या diesel को जलाते हैं उसकी बर्बादी होती है, इस चक्कर में माइलेज कम होता है। तो आप पैसे भी बचाए, petrol भी बचाए और इस चक्कर में आप बेहतर तरीके से माइलेज को भी इंप्रूव कर सकते हो। ऐसा बिल्कुल सीन नहीं है कि Indian Oil का petrol ज़्यादा माइलेज देता है, भारत का कम देता है। ये सब बनावटी बातें हैं या झूठ है। बहुत से लोगों को वहम हो जाता है, ओवर the time सुन लेते हैं कि इसका डाला उसका माइलेज बेहतर मिलेगा, ऐसा बिल्कुल नहीं है। तो उम्मीद है कि इस वीडियो से आपको इसके बारे में अच्छी जानकारी मिल गई होगी और अगली बार भी इस तरह से petrol डलाने के लिए अपने पर्टिकुलर Petrol Pump तक भटकोगे नहीं। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर से कर दे। वीडियो के बारे में और चैनल के बारे में अपनी राय आप मुझे कमेंट करके जरूर बताएं। इसके अलावा अगर आप चैनल पर नए हो या अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को भी दबा ले ताकि आने वाले इंपॉर्टेंट वीडियोस के अपडेट आपको नोटिफिकेशन के थ्रू मिलते रहे। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching this video. Good bye.